हेलो एवरीवन, मैं Tushar Study Rumble पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। चलिए शुरू करते हैं डिस्कस करना 6th February 2021 के Daily Current Affairs. और ये जो सेशन है Current Affairs की, इसकी मैं डेली के डेली आपको PDF telegram channel के ऊपर प्रोवाइड कराता हूँ। इसके अलावा और भी बहुत सारा कंटेंट है जिसके PDF आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। So for more content and regular updates join the telegram channel, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। एंड इसके अलावा अब से जो आपके Current Affairs में बाइलिंगुअल है, यानी क्वेश्चन जो होंगे हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में होंगे, तो हिंदी मीडियम वाले बच्चे भी यहाँ से फायदा उठा सकते हैं और इनके नोट्स बना सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं इस सेशन को बिना ज़्यादा बातें करें। सो ऑलराइट, पहला क्वेश्चन है आपका, international day of human fraternity कब मनाया जाता है? आपके ऑप्शंस हैं 4th February, 5th February, 6th February या 7th February. सो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 1, 4th February, यानी 4 फरवरी को इसे बनाया जाता है, अभी बनाया गया। और देखिए इस साल पहली बार बनाया गया तो काफी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, यानी श्योर श्योर चांसेस है कि आपके किसी ना किसी एग्जाम में से पूछा जाएगा, क्योंकि पहली बार ये बनाया गया है। ठीक है, यहाँ पे देखिए बहुत ही अच्छा कटआउट है यूएन news का, ये यूएन की बेसिकली आप कह सकते हैं ऑथेंटिक सोर्स है बिल्कुल। तो first ever international day of human fraternity focuses on tolerance, और इस तरह के पेंडेमिक के माहौल में टॉलरेंस होना बहुत जरूरी भी है। आगे देखिए, The designation of 4th February as International Day of Human Fraternity is the result of UN General Assembly resolution adopted in December, यानी 2020 की बात हो रही है यहाँ पे, which was co-sponsored by Egypt and the United Arab Emirates, यानी UAE और इजिप्ट ने इसको को-स्पॉन्सर भी किया है। आगे देखिए, एंटोनियो गुटेरेस की ये पूरी एक कह सकते हैं आप ट्वीट है। Cultural diversity and freedom of belief are part of the rich tapestry of civilization. आगे देखिए, as we commemorate hashtag human fraternity day, let us commit to do more to promote culture and religious tolerance, understanding and dialogue. Okay, तो ये बेसिकली ट्वीट है एंटोनियो गुटेरेस का। ओके, चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what is the rank of India in Economist Intelligence Unit Democracy Index, यानी Economist Intelligence Unit Democracy Index में इंडिया की रैंक क्या है? आपके ऑप्शंस हैं 50, 51, 52 या फिर 53। Again simple options but typical to choose. तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 4, 53 रैंक है इंडिया की Economist Intelligence Unit Democracy Index में। अब देखिए इसके अलावा टॉप किसने किया और हमारे जो आसपास के कंट्रीज हैं इनकी रैंक है वो भी देख लेते हैं फटाफट से। तो नॉर्वे ने टॉप किया है Economist Intelligence Unit Democracy Index 2020 को, सेकंड रैंक है ये आइसलैंड की और थर्ड है स्वीडन की, आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा श्रीलंका की रैंक है 68, बांग्लादेश की रैंक है 76 एंड भूटान की रैंक है 84 एंड पाकिस्तान की रैंक है 105। यहाँ पे बेसिकली पाकिस्तान को लेकर इनका ये कहना है कि इनका बड़ा अजीब सिस्टम है, लाइक डेमोक्रेसी भी है और कुछ डिक्टेटरशिप भी है, तो दोनों का लाइक मिला जुला कॉम्बिनेशन है। सो वैसे काफ़ी बुरी रैंक है पाकिस्तान की और टोटल अराउंड 167 कंट्रीज को उन्होंने रैंक किया है। एंड जस्ट फॉर रेफरेंस आपको बता दूं कि 2014 से अब तक हमारी रैंक कितनी गिर चुकी है। तो 2014 में हमारी रैंक थी 27, ओके। सो अभी हमारी रैंक है 53, तो ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं 30 स्टेप्स हम डाउन आ चुके हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है हमारा।
सो नेक्स्ट आपका which district tops the aspirational district ranking released by NITI Aayog. ठीक है, यानी नीति आयोग द्वारा जारी एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट रैंकिंग में कौन सा जिला शीर्ष पर है? आपके ऑप्शन है श्रावस्ती, बेंगलुरु, झरिया या फिर भोपाल। सो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन श्रावस्ती। ये यूपी का बेसिकली डिस्ट्रिक्ट है, इसने टॉप किया इस बार एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट रैंकिंग को। और यहाँ पे देखिए एक बहुत अच्छा कट आउट है दी इकोनॉमिक टाइम्स का, Shravasti in Uttar Pradesh has topped in the ranking of aspirational districts by government think tank NITI Aayog in December 2020। हालांकि भले ही दिसंबर 2020 में बेसिकली रिपोर्ट बनी थी, बट ये जो पूरी न्यूज़ है आपकी अभी आई है, आपको पता होना चाहिए। बाकी इसके अलावा धलाई जो कि त्रिपुरा का डिस्ट्रिक्ट है एंड गरवा जो कि झारखंड का डिस्ट्रिक्ट है, इन्होंने सेकंड और थर्ड पोजीशन को ग्रैब किया। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि 2020 में किसे रैंक किया गया as a most valuable celebrity. यहाँ पे आपके ऑप्शंस देखिए ये रहे। अब देखिए यहाँ पे आपका जो करेक्ट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर टू विराट कोहली। अब यहाँ पे आपको एक बात और पता होनी चाहिए कि इस जो लिस्ट में टॉप टेन बंदे हैं ना, उसमें विराट कोहली इकलौते ऐसे बंदे हैं जो कि फिल्म इंडस्ट्री से कोई भी ताल्लुक नहीं रखते। ओके, बाकी के जो नौ बंदे हैं इनके अलावा वो सभी के सभी फिल्म इंडस्ट्री से कहीं ना कहीं ताल्लुक रखते हैं। ओके, तो यहाँ पे देखिए बहुत ही अच्छे कटआउट भी है द इंडियन एक्सप्रेस का। At US 238 million dollars basically Virat Kohli remains most valuable celeb for the fourth year in a row, लगातार चौथी बार। ओके, आगे आप और भी पढ़ सकते हैं, ace cricketer Virat Kohli has been ranked as the most valuable celebrity for the fourth consecutive year. आगे आप थोड़ा और पढ़ सकते हैं कि जो अक्षय कुमार हैं और रणवीर सिंह हैं इनको रैंक किया गया है सेकंड और थर्ड। ओके, चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि जो हमारे डिफेंस मिनिस्टर हैं राजनाथ सिंह, इन्होंने हाल ही में किस जगह पर चीफ ऑफ एयर स्टाफ का कॉन्क्लेव का उद्घाटन किया? आपके ऑप्शन दिल्ली, चेन्नई, बेंगलुरु या फिर गुरुग्राम। सो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड बेंगलुरु। और देखिए बेंगलुरु में भी एरो इंडिया शो भी हो रहा है, ठीक है, आपको पता होना चाहिए, जो कि डीआरडीओ ने ऑर्गेनाइज किया हुआ है। आगे देखिए यहाँ पे एक बहुत अच्छा कटआउट है बेसिकली पीआईबी का, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ऊपर लिखा हुआ है, चीफ ऑफ एयर स्टाफ यानी CAS conclave at Bengaluru to promote defence cooperation. आगे देखिए the conclave will be inaugurated by honourable Raksha Mantri Shri Rajnath Singh on third February 2021 at air force station. Okay, आगे बेसिकली और डिटेल्स हैं, आप चाहें तो पढ़ भी सकते हैं। और यहाँ पर टोटल 75 कंट्रीज के बेसिकली आप कह सकते हैं चीफ आए थे एयरफोर्स की। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि ये कौन सा राज्य है जिसने अभी अभी ई वॉच ऐप को लॉन्च किया है ताकि वो जो चुनाव होते हैं उन पर निगरानी रख सके। आपकी ऑप्शन है यहाँ पे महाराष्ट्र, केरला, आंध्र प्रदेश या फिर वेस्ट बंगाल। सो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री आंध्र प्रदेश, आपको ध्यान रखना है। अब देखिए जो ऐप लॉन्च हुआ ना, इसको लेके लाइक काफी सारी इंटरेस्टिंग चीजें हुई, हम अभी सारी डिस्कस करेंगे। ओके, यहाँ पे देखिए आप एक बहुत ही अच्छा कटआउट है न्यूज आर्टिकल का। Andhra state election commission launch is e watch app to monitor polls. Basically कौन से इलेक्शंस को मॉनिटर करेगी ये? ये रूरल लोकल बॉडीज के जो इलेक्शन होते हैं उनको मॉनिटर करेगा, ठीक। अब देखिए हुआ क्या कि जैसे ही इस ऐप को लॉन्च किया गया उसी के एक घंटे इसको चैलेंज भी कर दिया गया हाई कोर्ट के अंदर, जो कि काफी ट्रेजिक है अपने आप में कि भाई इलेक्शन कमीशन किसी ऐप को लॉन्च करता है उसी को आप चैलेंज कर दो एक घंटे बाद हाई कोर्ट में जाके। हुआ क्या है कि एडवोकेट जो सुधाकर थे ये पहुंचे high court for seeking a stay on the launch. अब क्यों कह रहे हैं ऐसा कि भाई इसको लॉन्च को मैं रोक देना चाहिए अभी, क्योंकि इनका मानना ये है कि जो ऐप डेवलप किया है प्राइवेट कंपनीज ने, इसको बेसिकली रेटिफाई नहीं किया, वेरीफाई नहीं किया अथॉरिटीज़ ने, तो ये सेफ नहीं है अभी, ठीक है। तो इनका ऐसा मानना था, इसीलिए पहुंच गए हाई कोर्ट। चलिए अब आगे चलते हैं, काफ़ी इंटरेस्टिंग था पूरा सिनेरियो। चलिए हम नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अभी अभी एक वेब पोर्टल लॉन्च किया है किस स्कीम की प्रोग्रेस को मॉनिटर करने के लिए, ठीक है। आपके ऑप्शन है उज्ज्वला, इंद्रधनुष, गोवर्धन या फिर सौभाग्य स्कीम। सो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर होगा option number third, Gobardhan scheme. So basically जो हमारी गोवर्धन स्कीम है इसके रिगार्डिंग गवर्नमेंट ने एक यूनिफाइड पोर्टल को लॉन्च किया है। और यहाँ पे देखिए ऑल इंडिया रेडियो की न्यूज डिवीजन का एक कटआउट भी है। Union minister jointly launch unified web portal for monitoring progress of Gobardhan activities. Okay, ये जो स्कीम है इसकी बेसिकली एक्टिविटीज ये किस तरह से वर्कआउट कर रही है, सही से चल भी रही है कि नहीं चल रही, तो इसको मॉनिटर करेंगे इस वेब पोर्टल के थ्रू। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि ये कौन सा बैंक है जिसने अभी अभी फेड फर्स्ट नाम की एक बचत खाता स्कीम लॉन्च करी, यानी savings bank account scheme launch करी है। आपके ऑप्शन है फेडरल बैंक, आरबीआई यानी reserve bank of India, Swiss bank या फिर बैंक ऑफ फ्रांस। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number one, federal bank ने ये लॉन्च करी है फेड फर्स्ट नाम की स्कीम, और ये बच्चों के लिए लॉन्च करी है, ठीक है। आपको पता नहीं चाहिए बच्चों के लिए इसे लॉन्च किया गया है। और यहाँ पे देखिए एक बहुत अच्छा कटआउट है बिजनेस लाइन, जो कि बेसिकली द हिंदू ही है एक तरीके से। तो federal bank launches Fed first savings account scheme for children, यानी बच्चों के लिए इसे लॉन्च किया गया है। आगे पढ़िए और क्या है इसके बारे में। The account is design to enable children to learn the importance of money management, ताकि बच्चों को भी जो मनी का मैनेजमेंट है उसको लाइक उसकी जो इंपॉर्टेंस है वो समझाई जा सके, बताई जा सके, इसीलिए इसको लॉन्च किया गया, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि अभी हाल ही में नेशनल सेफ्टी काउंसिल का चेयरमैन किसे बनाया गया है। अब देखिए मैं आपको यहाँ पे एक बच्चों को डाउट आता है वो दूर कर देता हूँ कि काफी लोग नेशनल सेफ्टी काउंसिल को समझ लेते हैं जो हमारे देश की रक्षा से लाइक संबंधित है, वो होते हैं नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल। आपको ध्यान रखना है नेशनल सेफ्टी काउंसिल रिलेटेड है हमारी, हमारे जो वर्क प्लेस होते हैं वहाँ पे जो वर्कर्स काम करते हैं उनकी सेफ्टी से रिलेटेड है हमारी नेशनल सेफ्टी काउंसिल, और जो देश की रक्षा वगैरह से रिलेटेड होती है वो होती है हमारी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल। तो आपको कंफ्यूज नहीं करना है। तो ये रहे आपके यहाँ पे ऑप्शन, यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number four, S N Subrahmanyam. तो इनको अभी भी अपॉइंट किया गया as a chairman of national safety council, okay, जो कि बेसिकली वर्क प्लेस पे जो मजदूर वगैरह काम करते हैं उनकी सेफ्टी के रिगार्डिंग चीजें सेट करती है, रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाती है। अब यहाँ पे जो एस एन सुब्रमण्यम है ना, आपने इनका नाम काफी सुना भी होगा, ठीक है, क्योंकि बेसिकली ये कौन है, सीईओ है ये लार्सन एंड टूब्रो के, जो कि बहुत ही जाइंट कंपनी हो चुकी है, बहुत ही बड़ा आज के टाइम में कॉन्ग्लोमरेट है, ठीक है। तो labour ministry appoints Larsen Toubro CEO Subrahmanyam as chairman of national safety council, okay. ये कौन है हमारे एस एन सुब्रमण्यम साहब हैं, और इनको तीन साल के पीरियड के लिए बनाया गया है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं और नेक्स्ट देखते हैं क्या है हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि अभी हाल ही में किस कंट्री ने स्टारडस्ट 1.0 नाम का रॉकेट लॉन्च किया जो कि जैव ईंधन यानी बायोफ्यूल से चलेगा, ओके। आपके ऑप्शन है चाइना, रशिया, फ्रांस या फिर यूएसए। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर है अगेन ऑप्शन नंबर फोर यूएसए। तो यूएसए ने लॉन्च किया क्या एक बायोफ्यूल पे चलने वाला रॉकेट जिसका नाम है स्टार डस्ट 1.0। और देखिए यहाँ पे एक बहुत ही अच्छी आप देखेंगे इमेज है स्टार डस्ट पूरे रॉकेट की। और देखिए कुछ इसकी स्पेसिफिकेशन आपको पता होनी चाहिए, बाकी आप आर्टिकल तो पढ़ ही सकते हैं कहीं पर भी जाके। देखिए इसकी स्पेसिफिकेशन क्या है कि देखिए जो रॉकेट है तो ट्वेंटी फीट टॉल है, ढाई सौ किलो इसका पूरा वजन है, और जिसकी जो लिफ्टिंग कैपेबिलिटी यानी जो पेलोड ये ले जा सकता है अपने साथ वो है आठ के जी। तो काफ़ी कम पेलोड कैपेसिटी है इस रॉकेट की, कोई ज़्यादा बड़ा भी नहीं है। हाँ बट आप इससे आई थॉट माइक्रो सैटेलाइट या फिर कोई मिनी सैटेलाइट तो लॉन्च कर ही पाएंगे, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। सो देखिए अब डिस्कस कर लेते हैं कल का क्वेश्चन जो मैंने आपको दिया था करने के लिए। आपका क्वेश्चन था which city is known as city of gardens. तो यहाँ पर आपके ऑप्शन है जयपुर, मुंबई, नागपुर, बैंगलोर। काफी लोग इसको बेंगलुरु बोलेंगे तो दोनों बात एक ही है। और ये जो क्वेश्चन था C H S L twenty eighteen में आया हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर बैंगलोर। तो बैंगलोर को बोलते हैं हम सिटी ऑफ गार्डन्स, हम इसको इलेक्ट्रॉनिक सिटी ऑफ इंडिया भी बोलते हैं। ओके, आपको ध्यान रखना है, दोनों ही इसी के टाइटल हैं। अब चलिए देखते हैं आज का क्वेश्चन क्या है आप लोगों के लिए। सो, आज का क्वेश्चन फॉर यू है आपका, in which state Chilka lake is situated. और ये जो क्वेश्चन है SSC सीपीओ 2018 में आया हुआ है। आपके ऑप्शन है महाराष्ट्र, उत्तराखंड, उड़ीसा या फिर तेलंगाना। सो यहाँ से आपको करेक्ट आंसर चूज करके लिखना है कमेंट सेक्शन के अंदर, और जो भी आंसर करेक्ट हुआ अगर आप उसको लाइक जरूर किया करो, ताकि जो भी बच्चे इन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करते हैं उनको एक अप्रिसिएशन मिले। चलिए मिलते हैं अगले सेशन में, इस तरह से आप पढ़ते रहिए। और हाँ, अगर आपको सीरीज अच्छी लग रही है, पसंद आ रही है, इसको सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, चाहे वो हिंदी मीडियम वाले हो या फिर इंग्लिश मीडियम वाले हो, क्योंकि अब तो क्वेश्चंस बाइलिंगुअल हैं। चलिए मिलते हैं अगले सेशन में, इस तरह से पढ़ते रहिए। बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना।